ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। दोस्तों, आपकी किचन में रखा हुआ तवा आपकी किस्मत बना भी सकता है और बिगाड़ भी सकता है। जी हाँ दोस्तों, यदि वास्तु नियमों के अनुसार तवा न रखा जाए तो इसके कई नुकसान हो सकते हैं। दोस्तों, तवे को कभी भी उल्टा नहीं रखना चाहिए। तवे और कढ़ाई को राहु का प्रतीक माना जाता है। तवा हमेशा धुल धुल कर ही रखना चाहिए। दोस्तों, तवा हर घर में होता है और इसका महत्व केवल खाना बनाना तक ही नहीं बल्कि वास्तु नियमों के अनुसार ये धन कारक भी होता है। यदि घर का तवा सही विधि नियमों के अनुसार रखा जाए वह बहुत शुभ फल देता है। ठीक इससे विपरीत यदि तवे को रखना में वास्तु नियमों के विदला जाए तो वह घर में बहुत सी परेशानियों का कारण बन जाता है। वास्तु के अनुसार तवे का बहुत महत्व माना जाता है, लेकिन तभी जब ये किसी खास जगह पर खास तरीके से रखा जाए। तो आइए दोस्तों, आज आप लोगों को वास्तु के अनुसार तवा रखने का नियम, तवे और कढ़ाई राहु का प्रतिनिधि करते हैं, इसलिए इन दोनों चीज़ों की रसोई में यदि तवा रोटी बनाने के बाद में ऐसे ही छोड़ दिया जाता है तो ऐसे घर के मुखिया या पति की सेहत खराब हो जाती है। यदि याद रखें, जब भी तवा या कढ़ाई आप प्रयोग करें उसे अच्छे से धोकर सुखाकर। यदि घर में पति या बच्चे नशे की लत के शिकार हैं तो इसका मतलब यह है कि घर में बर्तनों को रखने का तरीका सही नहीं है। राहु के बुरे प्रकोप के कारण ऐसा होता है। रात में कभी भी तवा बेसिन में रहने दे, उसे धुल धुल कर रखे। रात में तवा और कढ़ाई कभी गंदा ना छोड़े। सुबह जब भी पहली बार तवे को गैस पर रखे तो उस पर नमक डाल दे। गर्म तवे पर नमक डालने से वास्तु दोष दूर हो जाता है। नमक सादा होना चाहिए, उसमें मिर्ची या हल्दी न हो लगी हुई। तवे पर सबसे ज़्यादा जो भी रोटी बनाए उसे गाय को कुत्ते को दे, यह नियम बना ले। पहली रोटी जानवरों के लिए होनी चाहिए, इससे घर में विविधता नहीं आती, साथ ही घर की सारी नकारात्मक ऊर्जाएं समाप्त हो जाती हैं। घर में सुख शांति का वैभव रहता है। घर में जब तवे का उपयोग न हो तब उसे ऐसे ही ना रखे, वह सबकी नज़र में ना हो। वैसे तवे को बाहरी नज़र बिल्कुल भी नहीं पड़ती चा, पड़नी चाहिए। तवे को साफ कर अंदर की ओर रखें। दोस्तों, अगर यह कार्य आप लोग करते हो तो आपके घर में सदा धन ही धन होगा, आपके घर में कभी भी पैसों की कमी नहीं होगी। तो यह गलतियां कभी ना करें और आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।